प्याज और लहसुन का जन्म गंदगी से हुआ राक्षस के मल से हुआ इसलिए वो गंदग उससे दुरगंद बहुत आदी अम्रत की बूंद जमीन पर गिरने से एक बूंद लहसुन हो गई एक बूंद से प्याज हो गई प्याज और वेद में इन्हें अम्रत कहा गया है दोनों को लहसुन और प्याज को ऐसा है बाबा जी क्या आप कुछ बोलेंगी क्योंकि शास्त्रों के नुसार प्याज की उत्पती कुट्टे के अंडकोस से है और लहसुन की उत्पती कुट्टे के नक से है आप वाबाची अब्य कुछ ययन बाटियेगा। तो गोव माता है उसके जहां हड़ी गिरी वहां से लसुन होगा। और जहां फ्लेश गिरा वहां से प्यास होगा। तो इसलिए अगर आप्यार लसुन खा रहे हैं तो वेसलिए हम गव माता की हड़ी और मास्क खा रहे हैं कैसे कैसे लोग रहते हैं